यह चीज़ अमरूद के पौधे को फलों से भर देगी। यदि फल का साइज़ छोटा रहता है तो फल के साइज़ को भी ये बड़ा कर देगी और बहुत ज़्यादा आपके पौधे में फल बनेंगे। अमरूद का पौधा ज़मीन पर या आपने गमलों में लगाया हो तो ये दोनों पे ये फर्टिलाइज़र वर्क करेगा, काफ़ी ज़्यादा फूल फल बनेंगे आपके पौधे में। ये क्या चीज़ है, कैसे काम करेगी, आज की वीडियो में हम दोस्तों जानेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको अमरूद के पौधे को तैयार कैसे करते हैं ये भी बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Rk gardening YouTube channel पे। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला काम हमें अपने अमरूद के पौधे पे ये करना है, यदि अमरूद के पौधे में फूल नहीं बन रहा है, यदि एक आध फूल आ जाता है लेकिन वो फल बनने से पहले ही गिर जाता है, तो सबसे पहला काम हमको ये करना है, जैसे कि इस ड्रम में आप देख रहे हैं जो अमरूद का जो पौधा हमने लगाया हुआ है, हमने इसकी दो इंच गहरी गुड़ाई की थी पहले। आपको क्या करना है, यदि आपके पौधे में ज़्यादा पानी की नमी बनी हुई है तो आपको क्या करना है, पानी एक से दो दिन रोक देना है। जैसे ही आपको लगे इसकी मिट्टी भुरभुरी होने लगी है तो लगभग दो इंच आप गहरी गुड़ाई कर दें। ऐसा ही मैंने किया है। और गुड़ाई कर देने के बाद में दोस्तों हमको क्या करना है, उसमें हमें फुली डिकम्पोस्ट सड़ी गली गोबर की खाद डालनी है। यदि आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप इसमें कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। एक पौधे में लगभग अगर ड्रम में लगाए तो 300 ग्राम के करीब आप डाल दें। यदि ज़मीन पे पौधा लगा है तो आप 500 ग्राम भी ले सकते हैं। इससे क्या है कि पौधे में जो मूल्य पोषक तत्वों की कमी होती है वो पूरी हो जाती है। इसके अलावा अमरूद के पौधे में ज़्यादा फल बनने लगे हैं तो इसके लिए हमको क्या करना चाहिए, अमरूद का पौधा हमें ऐसी जगह रखना है जो ड्रम में या गमलों में लगा हुआ है पौधा, उसे चार से पाँच घंटे की धूप तो चाहिए। यदि आपने ज़मीन पर लगाया हुआ है और उसके पास आसपास में कुछ पौधे हैं तो कोशिश करें उस पौधे पे धूप आनी चाहिए, क्योंकि अमरूद के पौधे पे जितनी धूप आएगी उतनी ही आपके पौधे में फ्रूटिंग होगी। हमारे इस छोटे से पौधे में आप अमरूद और कुछ फूल देख रहे हैं, देखिए काफ़ी फूलों से भी भरा हुआ है। तो जब दोस्तों आपके पौधे में फूल बनने लगे, जैसे कि अभी इस अमरूद के पौधे में फूल बनने लगे हैं, तब हमको क्या करना है, जो इसकी साइड ब्रांचेस हैं, यानी कि आपके पौधे में फूल बनने लगे, छोटे-छोटे फल बनने लगे, जो साइड ब्रांचेस निकलती हैं, आपको क्या करना है, वो ऊपर से रिमूव कर देनी है। क्योंकि फल का साइज इसलिए छोटा हो जाता है क्योंकि जो साइड ब्रांचेस होती हैं या जड़ में से जो निकलती हैं नीचे की तरफ से, तो वो क्या है कि इसकी एनर्जी वो खींच जाती हैं, तो इसलिए फल का साइज है जो कि छोटा हो जाता है। जब आपके पौधे में फूल फल बनने लगे तो आपको क्या करना है कि जो साइड ब्रांचेस हैं उनको आप रिमूव कर दें। यदि उनमें फूल बन रहा है तो उन्हें ना करें।
अमरूद का पौधा लगातार देगा फल। अब हम दो चीज़ ऐसी आपको बताने वाले हैं जिससे अमरूद का जो फल का साइज़ है वो भी बड़ा होगा और अमरूद का पौधा काफ़ी बढ़ेगा भी। तो चलिए वो दो चीज़ क्या है दोस्तों और कैसे हमें इस्तेमाल करनी है अमरूद के पौधे में, आइए जानते हैं। सबसे पहले मेरे हाथ में यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे ये जो ली है, ये मैंने ली है पोटेशियम नाइट्रेट। ये चीज़ डालने से अमरूद में काफ़ी ज़्यादा फ्रूटिंग होती है और पौधे में जो मूल्य पोषक तत्वों की कमी पाई जाती है, इससे वो पूर्ति होती है। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच पोटेशियम नाइट्रेट ली है और दूसरी चीज़ ये जो देख रहे हैं, ये हमने सरसों खली पाउडर लिया था, वो हमने गला दिया था, यानी कि ये मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र है और ये बिल्कुल देखिए ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है और हमने ये तीन से चार दिन पहले ही बना लिया था और ये बनके तैयार है। अब जो पोटेशियम नाइट्रेट हमने यहाँ पे ली है अमरूद के पौधे के लिए और और मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र, इन दोनों को हम मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स कर देने के बाद में क्या करना है, हमें अमरूद के पौधे में इसे हम डालेंगे और हमारे अमरूद के पौधे में आठ से दस दिन के अंदर ही आपको फ़र्क दिखने लगेगा। तो आप इस फर्टिलाइज़र को अवश्य इस्तेमाल करें। यहाँ पे हमने ये मिक्स कर लिया है। अब जो हमारा अमरूद का पौधा है उसमें इसे हम इस्तेमाल कर लेंगे। तो देखिए सीधी सीधी विधि है, कोई एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जब आप इसे एक बार डाल लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके पौधे पे। तो चलिए मैं इस फर्टिलाइज़र को डाले देता हूँ। तो बस आप इस तरीके से छोटे से पौधे से भी आप ज़्यादा फल ले सकते हैं। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को हमसे जुड़ने के लिए अवश्य सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगा अगली वीडियो में।